नमस्कार दोस्तों, आज हम इंडोचीन में राष्ट्रवादी आंदोलन नामक पाठ का सातवां अंश पढ़ेंगे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अमेरिका ने वियतनाम युद्ध में प्रवेश क्यों किया और उसका परिणाम क्या निकला। हम हो चिन मार्ग की युद्ध में भूमिका के बारे में जानेंगे। साथ ही हम अमेरिकी मीडिया की भी भूमिका को जानेंगे। आइए पढ़ते हैं। दोस्तों, अमेरिका का युद्ध में प्रवेश करने का कारण यह था कि एनएलएफ नेशनल लिबरेशन फ्रंट के गठन के बाद और उसकी बढ़ती शक्ति देखकर अमेरिका को भय था कि अगर वियतनाम में कम्युनिस्ट सरकार की स्थापना हो गई तो आसपास के देशों में भी कम्युनिस्ट सरकारों की स्थापना होने लगेगी। इसको अंग्रेज़ी में डोमिनो इफ़ेक्ट कहते हैं। ऐसा अमेरिका बिल्कुल नहीं चाहता था। एनएलएफ की बढ़ती शक्ति से भयभीत होकर अमेरिका ने अपने सैनिकों को वियतनाम के युद्ध में झोंक दिया। अमेरिका का युद्ध में कूदना वियतनाम के साथ साथ अमेरिका को भी भारी पड़ा। अमेरिका के पास आधुनिक टैंक, हवाई विमान जैसे कि बी फिफ्टी टू, साथ ही रासायनिक हथियार होने के बावजूद उसके बहुत सारे सैनिक मारे गए। इसका कारण था कि अमेरिका के सैनिक वियतनाम की घाटियों और जंगलों से अनजान थे। वियतनामी सैनिकों ने इस बात का फ़ायदा उठाया। वियतनामी सैनिक गुरिल्ला वॉर की तकनीक अपना रहे थे। वे झाड़ियों में छुपकर वार करते थे। सैनिकों की बड़े पैमाने पर हार को देख अमेरिकी लोग भी इस युद्ध के खिलाफ विरोध कर रहे थे। लोग समझ नहीं पा रहे थे कि एक छोटे से देश के लिए उन्हें अपने सैनिकों की जानें क्यों गंवानी पड़ रही हैं। इन विरोध प्रदर्शनों को भड़काने में अमेरिकी मीडिया का बड़ा हाथ था। वियतनाम युद्ध को पहला टेलीविज़न वॉर कहा जाता है, क्योंकि युद्ध क्षेत्र की तस्वीरें रोज समाचार के ज़रिए टेलीविज़न पर प्रदर्शित की जाती थी। हॉलीवुड की निर्मित दो फ़िल्में वियतनाम युद्ध की स्थिति को दर्शाती हैं। पहला उदाहरण जॉन वेन की फ़िल्म ग्रीन बैरेट्स का है, जिसके बारे में कहा जाता है कि इस फ़िल्म ने जवानों को युद्ध में मरने के लिए प्रेरित किया। और दूसरा उदाहरण जॉन फोर्ड कपोला की एपोकलिप्स now film का है। इस फ़िल्म के बारे में कहा जाता है कि इसने युद्ध के कारणों को जानने का प्रयास किया।
आइए देखें कि कैसे वियतनाम ने अपने सीमित संसाधनों को अमेरिका के आधुनिक हथियारों के खिलाफ उपयोग किया। हो ची मिन मार्ग इस बात का सबूत है कि कैसे चतुराई से वियतनाम ने आधुनिक अमेरिका का मुकाबला किया। हो ची मिन मार्ग उत्तर से दक्षिण वियतनाम में रसद और सैनिकों को लाने ले जाने का काम करता था। इस मार्ग में जगह-जगह अस्पताल और सैनिकी अड्डे बनाए हुए थे। इस मार्ग का ज़्यादातर हिस्सा पड़ोसी देश लाओस और कंबोडिया में था। इस मार्ग को नष्ट करने के लिए अनेक प्रयास किए गए, पर अमेरिका असफल रहा। ऐसा इसलिए था दोस्तों क्योंकि हर हमले के बाद इस मार्ग को बहुत जल्दी फिर से बना दिया जाता और इस्तेमाल में लाया जाता था। अमेरिका अपने उद्देश्य में नाकामयाब रहा। इस युद्ध से अमेरिका के अंदर भी विरोध हो रहा था। लोग सैनिकों को वापस बुलाने की मांग कर रहे थे। युद्ध का कोई नतीजा ना निकलते देख अमेरिका ने शांति प्रस्ताव सामने रखा, जिस पर पेरिस में 1974 में हस्ताक्षर हुए। इसके बाद अमेरिका और वियतनाम के बीच का युद्ध तो समाप्त हो गया, लेकिन साइगॉन और एनएलएफ के बीच वियतनाम के एकीकरण के उद्देश्य से युद्ध जारी रहा। एनएलएफ ने साइगॉन, जो कि दक्षिणी वियतनाम का सत्ता का केंद्र था, उसके राष्ट्रपति भवन पर 30 अप्रैल 1975 में अपना आधिपत्य स्थापित किया और वियतनाम को एक देश बना दिया। अतः 1975 में वियतनाम में युद्धों का सिलसिला बंद हो गया। आइए देखें इस वीडियो में हमने क्या सीखा। हमने अमेरिका और वियतनाम के बीच हुए युद्ध की सच्चाई को जाना और युद्ध में अमेरिकी मीडिया और हो ची मिन मार्ग का योगदान समझा। हमने वियतनाम के एकीकरण के बारे में जाना। अगले वीडियो में हम वियतनाम के युद्ध के दौरान पेश की गई महिलाओं की छवि को जानेंगे। धन्यवाद।